Hi everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो फाइनली आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट आ चुका है। उत्तराखंड के नर्सिंग और पैरामेडिकल कोर्सेज का जो एंट्रेंस एग्जाम आप सभी कैंडिडेट्स ने दिया था उसकी काउंसलिंग आज से शुरू हो रही है। ठीक है, तो काउंसलिंग का जो ऑफिशियल नोटिस है वो यहाँ पर आ चुका है, तो उसी के बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। एंड देखो यहाँ पर क्या है कि काउंसलिंग स्टार्ट भले ही हो जाए, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस भले ही स्टार्ट हो जाए, लेकिन मैं आप सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट करूंगा कि जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करने में। ठीक है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स यही करते हैं कि तुरंत खुला नहीं और बस जाके रजिस्ट्रेशन करना चालू कर दिया, चॉइस फिलिंग कर दी, चॉइस लॉक वॉक करके कर दिया। ठीक है, तो देखो मैं आपको एक चीज बता दूं कि अगर आप ये सोचोगे कि जितना जल्दी करेंगे उससे कोई हमारे आ, मतलब सीट मिलने के चांसेस पर कोई इफेक्ट पड़ेगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला। मैं इसलिए ये चीज बोल रहा हूं कि भाई आपको जो है पेशेंस इसलिए रखना है क्योंकि क्या होता है कि जब ये वेबसाइट पर कुछ भी चीज नई स्टार्ट कर रहे होते हैं तो काफी सारे टेक्निकल इश्यूज, टेक्निकल ग्लिचेस होते हैं। तो कई बार ऐसा हो सकता है कि भाई आपने जल्दबाजी कर रहे हो, आप स्टार्टिंग में आपने पेमेंट वगैरह करा, पेमेंट हो गया, कट गया पेमेंट वहां पर, लेकिन फेल आ रहा है, सक्सेस हुआ ही नहीं, और इस वजह से बहुत सारे कैंडिडेट्स को दोबारा पेमेंट करना पड़ सकता है। ठीक है, क्योंकि देखो ऐसा है जब आप इनके कॉन्टेक्ट नंबर पे कॉल करते हो तो कभी कॉल लगता है, नहीं लगता, और वहां से अगर आप इन सब चीजों के बारे में पूछोगे भी तो आपको कोई जो है मतलब ऐसा आंसर नहीं मिलेगा जिससे आप सेटिस्फाई हो पाओ। तो इसीलिए मेरी सभी से रिक्वेस्ट है कि भाई काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है तो आप बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, एक आध दिन का आराम से वेट करें, पहले सारी चीजों को समझें कि सारा प्रोसेस करना कैसे है, उसके बाद ही आप अपनी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें। ठीक है, तो यहां पर देखो ये शेड्यूल यहां पर आ चुका है, तो शेड्यूल को पहले हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, इसके बाद बाकी जितनी भी चीजें हैं जो कि रूल्स हैं आपके काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के उसको भी समझेंगे, बाकी फीस कितनी लगेगी आपकी, वो सारी चीजें हम लोग देखेंगे अपकमिंग वीडियोज में। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। ठीक है, तो यहां पर देखो शेड्यूल कुछ इस तरीके से इन्होंने ये लिखा है कि भाई अभी ये क्या कह रहे हैं कि बीएससी नर्सिंग का जो शेड्यूल है ये अलग से निकालेंगे, उसके अलावा बाकी जितने कोर्सेज हैं उसका शेड्यूल इन्होंने दे दिया है। तो post basic nursing, M S C nursing, N P C C, A N M, G N M, B S C paramedical और एमएससी पैरामेडिकल कोर्सेज के लिए जो शेड्यूल है वो ये है कि जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है, फी पेमेंट है, एप्लीकेशन फॉर्म और चॉइस फिलिंग का जो प्रोसेस है वो दस तारीख से लेके अट्ठारह तारीख के बीच में होगा। ठीक है, अब हो सकता है कि कुछ बच्चे जाके वेबसाइट पर ट्राई करने लग जाएं, लेकिन मैं आपको बता दूं पेशेंस रखो, एक दो दिन का वेट करो, बारह के बाद करना आराम से रजिस्ट्रेशन, अभी जल्दबाजी मत करो क्योंकि बहुत सारे टेक्निकल ग्लिचेस होते हैं, सर्वर में इनके प्रॉब्लम रहती है, तो फी पेमेंट करोगे या कुछ भी करोगे तो गड़बड़ हो सकती है और फिर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी आपकी है क्योंकि आपकी कोई भी प्रॉब्लम यहां पर सॉल्व नहीं होगी। ठीक है ना, तो इसलिए आपको जो है पेशेंस रखना है क्योंकि अट्ठारह तारीख लास्ट डेट है, तो जल्दी करने से ऐसा नहीं हो जाएगा कि आपको सीट पहले मिल जाएगी। ठीक है ना, तो आप जो है बारह तारीख के बाद ही करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा।
तो यहाँ पर अठारह आपकी लास्ट डेट है सारा प्रोसेस कंप्लीट करने की, काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने की। और जो इसका रिजल्ट है इन सभी कोर्सेज की काउंसलिंग का, वो twenty first of September twenty twenty four को यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और जब रिजल्ट आ जाएगा तो जिन बच्चों को सीट अलॉट हो जाएगी वो बच्चे कॉलेज जाएंगे अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेके। डॉक्यूमेंट क्या क्या ले जाने होते हैं वो भी मैं बता दूंगा। और उसके बाद सत्ताईस को जो है सत्ताईस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक जो है ये आपकी लास्ट डेट रहेगी आपको जो भी कॉलेज मिला होगा वहां पर रिपोर्टिंग करवा के एडमिशन करवाने के लिए, ठीक है। तो ये इन्होंने अभी शेड्यूल दिया है। बाकी बीएससी नर्सिंग के बारे में जो हेडलाइन आ रही है वहां पर वेबसाइट पर, वो ये आ रही है कि बीएससी नर्सिंग की काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो जल्दी ही अपलोड किया जाएगा अलग से, ऐसा करके वहां पर एक हेडलाइन आ रही है। तो अभी उसके लिए थोड़ा सा वेट करते हैं, ठीक है। बाकी जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें मैं अपलोड करता रहूंगा। तो भाई मैं आपसे इसीलिए बोल रहा हूं कि एक से दो दिन का वेट कर लो, कल तक वेट कर लो, कल इवनिंग तक सारी चीजें अच्छे से समझ लो। जब एक एक चीज सब क्लियर हो जाएगी उसके बाद बारह तारीख से अपना रजिस्ट्रेशन कर लेना, तो ज्यादा बेनिफिट आपको रहेगा, ठीक है। और एक एक चीज मैं यहाँ पर और बता देता हूँ कि कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जो काउंसलिंग में मेरी पर्सनल हेल्प लेना चाहता है तो वो मेरी मेंटरशिप बैच में एनरोल कर सकता है। काफी सारे उत्तराखंड के कैंडिडेट्स ने एनरोल कर लिया है उसमें। तो लाइक अगर आपको काउंसलिंग के बारे में कुछ नहीं पता, आपको लगता है कि भाई मेरे से गलतियां हो सकती हैं, तो उन गलतियों को अवॉइड करने के लिए और ये भी जानने के लिए कि भाई अगर आप बीएससी नर्सिंग कर रहे हो तो कौन से कॉलेज को आपने प्रेफरेंस पहले देना चाहिए, कौन से कॉलेज को बाद में देना चाहिए, या फिर काउंसलिंग में आपने किस तरीके से सही से पार्टिसिपेट करना चाहिए सो that कि गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस मैक्सिमम रहे, ठीक है। और ऐसे ही बीएससी पैरामेडिकल वालों के लिए कि भाई कौन सा कोर्स हमें चूज करना चाहिए, किस कोर्स में ज्यादा अच्छा स्कोप रहेगा, तो ये सारी चीजें अगर आप मेरे से जानना चाहते हो, पर्सनली आप मेरे से कॉल पर बात करना चाहते हो इन सब डाउट्स के रिगार्डिंग, तो आप मेरे मेंटरशिप ग्रुप में ऐड हो सकते हो। मेंटरशिप ग्रुप में ऐड होने के लिए आप जो है टेलीग्राम पर मेरे को मैसेज कर सकते हो। टेलीग्राम का जो आईडी है वो आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, ठीक है। तो उस पर आप मेरे को मैसेज करोगे, आपको एक क्यू आर कोड भेजा जाएगा, उस पर आपको two hundred ninety seven rupees का पेमेंट करना होगा, जिसके बाद आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा एंड मेरा कॉन्टैक्ट नंबर शेयर हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद आप मेरे को कॉल करके आपको अगर काउंसलिंग में हेल्प चाहिए तो आप मेरे से ले सकते हो, ठीक है। तो आप इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। एंड यहाँ पर देखो मैं बता दूं कि एक सौ बीस से ज्यादा मेंबर्स ऑलरेडी ऐड हो चुके हैं उस ग्रुप में, तो जिसको भी हेल्प चाहिए जल्दी से जल्दी एनरोल कर लें, क्योंकि एक से दो दिन के लिए ही एनरोलमेंट ओपन है। उसके बाद जब ज्यादा कैंडिडेट्स हो जाएंगे तो मैं फिर उसको क्लोज कर दूंगा, ठीक है। तो अब इसको यहीं पर एंड करते हैं। बाकी जितनी भी अपडेट्स हैं वो आपको अभी मिलती रहेंगी, तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। बाकी आपके जो भी डाउट्स हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं, मेरे को टेलीग्राम पर डाउट्स के लिए बिल्कुल भी मैसेज ना करें। Okay, so thank you and have a nice day.